omshanti. आज आपको एक नवंबर करके ईश्वरीय वरदान में आपका स्वागत है। मुर्दे से जिंदा बना देना। हमने बाइबल पढ़ी, कुरान भी सुनी और कई और ऐसे ग्रंथ हैं जहाँ पर लिखा हुआ है कि परमात्मा की अगर आपके ऊपर रोशनी पड़ जाए, उनकी अगर मेहर हो जाए तो आप मुर्दे से भी आप जिंदा हो जाते हो। अब मुर्दा और जिंदा ये है क्या? इंसान के पास में धन दौलत है, संपत्ति है, सब कुछ है, लेकिन फिर भी अगर खुशी नहीं है तो वो एक इंसान मुर्दा ही है, राइट? उसको हम कहेंगे ये जीता जीता जागता मुर्दा है इंसान। सब कुछ होते हुए भी इसके पास में खुशी नहीं है, शांति नहीं है। तो मुर्दे से जिंदा होने का मतलब क्या होगा फिर? आप समझ गए होंगे एग्जैक्टली। तो परमात्मा ने किसी मरे हुए इंसान को जिंदा करने की बात नहीं करी है। और जो ग्रंथों में लिखा हुआ है उसमें ये लोगों ने गलत तरीके से समझ लिया है। स्पिरिचुअली ना जाने से हम हर चीज़ फिजिकल ले लेते हैं। देखिए, हमने फिजिकल तरीके से सोच लिया कि भगवान अगर इच्छा करे तो मरे हुए को भी जिंदा कर दे, तो कोई अगर मरा हुआ है उसको जिंदा कर दे तो फिर सारे के सारे लोग बोलें कि भाई मेरे बच्चे को जिंदा कर दो, मेरे पति को जिंदा कर दो, मेरी वाइफ को जिंदा कर दो, उन्होंने क्या गलत किया हुआ है, आपके अंदर तो इतनी ताकत है, उनको जिंदा कर दो। तो ये चीज़ मरना और जिंदा होना ये उन चीज़ों से रिलेटेड नहीं है। ये है हमारे जीवन में हम कितने सुखी हैं, खुश हैं, कितने मन से हम अंदर तंदुरुस्त हैं, उस जीने को और या उस जागृति को हम कह रहे हैं मरने से जिंदा हो जाना। तो परमात्मा कहते हैं कि ज्ञान अमृत की वर्षा द्वारा महान बनने वाले मर जीवा भवा। जब हमारे पास में जीवन में सॉल्यूशंस नहीं होते हैं, हम प्रॉब्लम से घिरे हुए होते हैं, तो उस समय ऐसे जीवन लगता है कि पता नहीं क्या है, मरे हुए हैं यार, कुछ आगे बढ़ रहा नहीं है, जीवन आगे बढ़ रहा नहीं है, हम वहीं पे अटके हुए हैं। लेकिन जब हमें सॉल्यूशंस मिल जाते हैं, हमें सद्बुद्धि आ जाती है, विवेक आ जाता है, तो हम बोलते हैं अच्छा हाँ ये चीज़ राइट है, ये चीज़ करने से मैं सॉल्यूशंस की तरफ निकल पाऊंगा और प्रॉब्लम्स पीछे रह जाएंगी। तो अंदर से क्या आता है, ऐसे जागृति आती है, अंदर से क्या होता है, एनर्जी आती है, हमें उमंग उत्साह आता है। वो उमंग उत्साह आना ही जिंदा होना है। तो परमात्मा कहते हैं आप बच्चों पर बाप ने ज्ञान अमृत की वर्षा कर मुर्दे से महान बना दिया। हमारे कर्मों के अनुसार हमें पहले पता ही नहीं था हम क्या कर्म करें, हम अपवित्र कर्म करते थे जिस कारण से हम मरे हुए थे, मतलब कि अंदर से खुशी नहीं थी, है ना, अंदर से इच्छा नहीं थी, खुशियाँ नहीं थी। बिकॉज हम काम क्रोध लोभ अहंकार में जितना फंसते जाएंगे उतना आत्मा के अंदर उमंग उत्साह खत्म होता जाएगा। ये बाहर के लोग नहीं मानते हैं। बाहर के लोग तो साइंस तो कहते हैं कि आप जितना काम वासना में जाओगे आप उतना ग्लो आएगा आपके फेस के, उतना आप खुश रहोगे। वो टेम्परेरी है सब कुछ। लेकिन आध्यात्म सिखाता है कि आप जितना काम वासना में गिरोगे उतना आपकी बुद्धि में ताले लगते जाएंगे, उतने आपको समझ नहीं आएगी, उतना आपको गाइडेंस कोई करेगा तो आपको समझ नहीं आएगा क्या राइट है क्या रॉन्ग है। आप फंसते जाओगे, आप अपने ही दलदल में गिरते जाओगे, मतलब बुद्धि में ताला लग जाएगा, विवेक में ताला लग जाएगा। जलती हुई चिता से उठाकर मरजीवा बना दिया। हाँ, जलती हुई चिता, काम वासना एक चिता है, टेंशन की चिता। कल की जैसे हमने कल के हमने वरदान में भी सुना कि जो हम चिता में थे, चिंता की चिता, पायर ऑफ वरीज, उससे हमें उठा दिया परमात्मा ने।
ज्ञान अमृत पिलाकर अमर बना दिया कि हमें फ़िज़िकल सेल्फ की अगर हम चिंता करें तो हम मरना जो है, शब्द जो है, हम फिजिकली यस फिजिकली बॉडी मरती है, लेकिन हम आत्मा ज्ञान मिलने से कि हम आत्मा अमर हैं तो हमें उस चिंता से भी हमें परमात्मा ने हमें अलग कर दिया है, दूर कर दिया है। तो ज्ञान अमृत अमृत जो कि चीज़ मरती नहीं है तो किसका ज्ञान? शरीर का ज्ञान तो क्या है? आज है, कल चेंज है, कल नई मेडिसिन आ गई, कल नई टेक्नोलॉजी निकल गई तो शरीर का ज्ञान तो हर चेंज होता रहता है। लेकिन आत्मा का ज्ञान एक ही है जो कि सत्य है, जो कभी मरता नहीं है, खत्म है कि आप आत्मा हो, बस दैट्स इट है ना? लोग कहते हैं, भगवान मुर्दे को भी ज़िंदा करता है, लेकिन कैसे करता है वह नहीं जानते थे। अभी खुशी है कि देह अभिमान के कारण पहले जो मरे हुए मुर्दे समान थे, देह अभिमान के कारण अभिमान था, ईर्ष्या थी, घृणा, नफरत, आलस, अलबेलापन, दुखी, कोई उमंग उत्साह नहीं जीवन में, उदास बैठे हुए हैं, चिंताओं में है, वरीज में है, कंपैरिजन में है और अंदर से जल रहे हैं, तो मरने जैसा हो गया देह अभिमान के कारण। मैं ये हूँ, मैं फलाना हूँ, मैं फलानी हूँ, मैं इस धर्म का हूँ, मैं इस जात का हूँ, मैं इस इस चीज़ का हूँ मैं। अभी मुर्दे से महान बन गए। परमात्मा ने हमें क्या बना दिया? मुर्दे से महान। और हम बन रहे हैं, अभी बन चुके नहीं हैं। आस्ते आस्ते जितना हम आत्माभिमान में आते हैं, देवाभिमान को छोड़ते जाते हैं, उतना हम मुर्दे से महान बनते जाते हैं। ये होता कैसे, ये आपको सब कुछ सिखाया जाएगा brahmakumaris ईश्वरीय विश्वविद्यालय में, जहाँ पे आप आकर के सीख सकते हैं इस साधन के कोर्स में। omshanti इसके साथ।